Hello friends, welcome to my channel home made new idea. Friends, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पुरानी साड़ी से हम Doormat कैसे बना सकते हैं, पुरानी साड़ी को हम कैसे reuse कर सकते हैं। ये देखिए, इतना सुंदर सा Doormat मैंने पुरानी साड़ी को लेकर बनाया है। इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए एक पुरानी साड़ी और एक Doormat. ये पुराना Doormat है जो कि पहले से ख़राब हो चुका था, इसको लेकर हम नया बनाएंगे। आप चाहे तो इसकी जगह टॉवेल भी Use कर सकते हैं। हमें इस साड़ी की लंबी लंबी हमें स्ट्रिप कट करना है। अराउंड वन इंचेस हमें इसे कट करके लंबी लंबी स्ट्रिप्स डोरी टाइप से हमें रेडी करना है। ये देखिए, एक बात का हमें ध्यान रखना है, जब हम इसे कट करेंगे तो एंड तक जाके हमें पूरा कट नहीं करना है। यहाँ से हमें इसे टर्न लेके इस तरह से टर्न लेकर फिर इसे आगे कट करना है ताकि हमें बीच में ये पूरा कट ना हो। ये देखिए, मैंने ये स्ट्रिप्स रेडी कर ली है। अब इसे हम हमारे सूटेबल के लिए इसका हम गोला बना के रेडी कर लेंगे। ये देखिए, मैंने तीन गोले हमें बना लिए हैं, एक एक इंच के अराउंड कट करके। ये देख सकते हैं आप, तीनों रेडी है। अब इसमें हमें हमारे फोर फिंगर्स में इसे लेते हुए अराउंड फिफ्टीन राउंड्स इसे हमें लपेटना है, एक फ्लावर बनाना है हमें। ये देखिए, फिफ्टीन अराउंड मैंने लेकर इसमें धागा बांध दिया है। धागे की हेल्प से हम इसे बीच में नॉट लगा देंगे। ये इस तरह से मैं इसे टाइट बांध रही हूँ और इसमें यहाँ नॉट लगा दिए ताकि ये खुले ना, और ये इसे हम कट कर देंगे। इसके आइट साइड से ये जो पैक हिस्सा है इसे भी हमें कट करना है ताकि एक फ्लावर का शेप ले सके। ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसे कट कर दिया है। ये पूरा मैंने अंदर तक सारे, और इस तरह से हम ये हमारे फ्लावर रेडी कर लिए हैं। अब हमें एक ये पुराना Doormat था जो ख़राब हो चुका था, उस पे मैं हम इसमें आपको बनाना सिखाऊंगी। आप चाहे तो इसकी जगह आप मोटा कपड़ा या कोई टॉवेल का कपड़ा भी आप Use कर सकते हैं। यहाँ मैंने सुई धागे की हेल्प से अब हमें, अब ये जो हमने फ्लावर्स बनाए हैं इसमें हमें अटैच करना है। सबसे पहले सेंटर का हम अटैच करेंगे और इसके आसपास अटैच करते हुए चले जाएंगे। ये देखिए, इसके पास में मैंने सेकंड अटैच कर दिया है। एक एक करके इसी तरह से हमें इस पूरे Doormat को हमें कवर करना है इन फ्लावर्स से।
ये देख सकते हैं आप, ये दो हमने अटैच कर दिए हैं। ये मैं आपको तीसरा भी अटैच करके बता रही हूँ। इस तरह से हमें इस ऐसे अटैच करना है कि एक सेंटर में रहेगा और आसपास ये सर्कल बनाते हुए चलेंगे, जिससे हमारा पूरी तरह से कवर हो जाएगा। कम से कम दो से तीन हमें इसमें लगाना है। और ये देखिए, ये मैंने पूरा doormat रेडी कर लिया है, जो कि बहुत ही यूज़फुल है, बहुत ही अट्रैक्टिव reuse हो चुका है। पुराना doormat हमारा न्यू में कन्वर्ट हो चुका है और जो हमारी पूरी पुरानी साड़ी है उसको भी हम इस तरह से reuse कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आप फ्रेंड, बहुत ही सॉफ्टी है ये और दिखने में भी बहुत ही अट्रैक्टिव है। Thank you for watching. अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया है तो please like share and subscribe करना ना भूलिए। Thank you.